जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे ए लीग के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा ब्रिस्बेन रोअर और Western Sydney Wanderers के बीच में। दोस्तों, काफ़ी कांटे का मुकाबला होने वाला है ये, क्योंकि दोनों ही टीमें बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हैं लीग में, स्पेशली डिफेंसिवली। दोनों का डिफेंस बहुत स्ट्रांग है। तो मोस्ट प्रोबेबली कल एक लो स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा हमें, ज़्यादा गोल्स नहीं होंगे। हो सकता है ज़ीरो ज़ीरो भी ड्रॉ हो जाए, हो सकता है वन वन भी ड्रॉ हो जाए, ठीक है, और वन नील भी जा सकता है किसी भी साइड की तरफ, ठीक है। आ, लेकिन ब्रिस्बेन रोअर क्योंकि होम Team है तो थोड़ा सा एज हम ब्रिस्बेन रोअर की तरफ करेंगे इस मैच का, ठीक है। बाकी स्टैंडिंग्स देख लेते हैं एक बार। तो Western Sydney Wanderers जो है वो सेकंड पोजीशन पे है लीग में, आठ में से चार मैचेस जीते हैं इन्होंने, दो ड्रॉ किए हैं और दो हारे हैं। आठ मैचेस में सिर्फ सात गोल मारे हैं और सिर्फ छः गोल कंसीड किए हैं, तो मारे भी कम हैं और कंसीड भी काफ़ी कम किए हैं। वहीं ब्रिस्बेन रोअर की बात करें तो वो सेवेंथ पोजीशन पे हैं, सात मैचेस खेले हैं उन्होंने, दो मैचेस जीते हैं, चार ड्रॉ हैं और हारा एक ही है, ठीक है। इन्होंने भी सात मैचेस में सिर्फ छः गोल मारे हैं और सिर्फ पाँच ही गोल खाए हैं। तो सबसे कम गोल जिस Team ने खाए हैं इस लीग में इस सीज़न वो ब्रिस्बेन रोअर है और उसके बाद वेस्टर्न सिडनी है, ठीक है। तो दो बेस्ट डिफेंसेस के बीच में मैच होने वाला है। अब होम और अवे फॉर्म भी देख लेते हैं एक बार। तो ये मैच ब्रिस्बेन रोअर के घर पे होने वाला है, तो पहले ब्रिस्बेन रोअर की होम फॉर्म देखते हैं। तो ब्रिस्बेन रोअर की होम फॉर्म जो है ये आपको दिख रहा है आठवें पोजीशन पे है, तो कुछ खास नहीं है क्लियरली। पाँच में से खाली एक ही मैच जीता है, तीन ड्रॉ किए हैं और एक हारा है, और पाँच में खाली चार गोल किए हैं और चार ही कंसीड किए हैं, ठीक है। वहीं अगर हम वेस्टर्न सिडनी वॉरियर्स वॉन्डरर्स की अवे फॉर्म की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन है, सेकंड पोजीशन पे हैं ये, चार मैचेस खेले हैं इन्होंने अपने घर से दूर, दो जीते हैं, एक ड्रॉ किया है और एक हारा है। लेकिन वही सिचुएशन, चार में खाली तीन गोल मारे हैं और सिर्फ दो गोल कंसीड किए हैं, ठीक है। तो काफ़ी मुझे लगता है थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच होने वाला है ये। बाकी एक बार लाइनअप्स डिस्कस कर लेते हैं। तो लाइनअप्स की बात करें दोस्तों तो Western Sydney Wanderers की लाइनअप देख लेते हैं पहले। इनकी लाइनअप कुछ इस तरीके से रहने वाली है। आपको आगे दो सेंटर फॉरवर्ड्स दिखेंगे, क्रिपिक और एम एल फिटानो, ठीक है, ग्यारह और सत्रह नंबर। उसके बाद लेफ्ट विंग पे आपको दिखेंगे येनी, और दो सेंट्रल मिडफील्डर हैं बोजानिक और कैलम, और राइट विंग पे होंगे बोरेलो छब्बीस नंबर। वहीं डिफेंस की बात करें तो लेफ्ट बैक पे हैं एडम ट्रायोरे, और दो सेंटर बैक होंगे मार्सेलो और मार्सेला, और राइट बैक पे होंगे गेब्रियल, और गोलकीपरिंग में होंगे लॉरेंस थॉमस, ठीक है। अब एक बार हम ब्रिस्बेन रोअर का भी लाइनअप देख लेते हैं। ब्रिस्बेन रोअर की लाइनअप्स की बात की जाए तो उनकी लाइनअप कुछ इस तरीके से रहेगी। आगे आपको दिख रहे हैं चार्ली ऑस्टन, जो कि अब क्लब छोड़ के जा चुके हैं, तो इनकी जगह नोल्स स्टार्ट करेंगे। नोल्स हैं ये, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, जोसेफ नोल्स ये स्टार्ट करेंगे इनकी जगह, ठीक है। और लेफ़्ट विंग पे आपको दिखेंगे कार्लो आर्मिएंटो सत्रह नंबर, फिर सेंट्रल अटैकिंग में डंजाकी, राइट पे मिल्यूसेनिक, और दो डिफेंसिव मिडफील्डर होंगे काई ट्रेवन और जेओशिया। और डिफेंडर्स की बात करें तो लेफ़्ट बैक पे होंगे जॉर्डन तीन नंबर, दो सेंटर बैक होंगे एल्ड्रेड और नेवल, और राइट बैक पे होंगे हिंगर्ट, ठीक है। और गोल कीपिंग में होंगे होम्स। तो ये लाइनअप ब्रिस्बेन रोअर की रहने वाली है। अब सेक्शन वाइज बात कर लेते हैं प्लेयर्स की, एक बार लाइनअप्स खोलते हैं। तो सबसे पहले आते हैं स्ट्राइकिंग सेक्शन में। यहाँ पे जो ऑप्शंस हमारे पास होंगे वो होंगे मिल्यूसिनिक, ठीक है, और एमलफिटानो। जी हाँ, यही दो ऑप्शन होंगे हमारे पास, ठीक है। बाकी अलेजेंड्रो लोपेन इन सब का स्टार्ट करने का कम ही चांस है, और कुछ प्लेयर इसमें इंजर्ड चल रहे हैं, तो मिलुसिनिच और एमलफिटानो। अब मिलुसिनिच की बात की जाए तो लास्ट मैच में ये गोल मारकर आ रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। जी हाँ, न्यूकासल जेट्स के खिलाफ इन्होंने गोल मारा और उसी गोल की वजह से ये मैच भी जीते थे। तो आप देख सकते हैं कि तीन शॉट ऑन टारगेट थे, दो चांसेस भी क्रिएट किए इन्होंने, तेरह पासेस किए और टैकल भी इन्होंने दो किए, तो डिफेंसिवली भी हेल्प किया है इन्होंने, और मिनट्स भी 86 खेल कर गए, ठीक है। उससे पहले इन्होंने जो मैच खेला था वो खेला था एडिलेड के खिलाफ, इसमें कोई गोल नहीं मार पाए थे, लेकिन शॉट ऑन टारगेट आया था, इसमें भी तीन टैकल किए थे और साठ ही मिनट खेले थे इस मैच में। तो बेसिकली इनका ऐसा है कि अगर ये गोल मारेंगे साठ मिनट के अंदर अंदर तो तो हो सकता है अस्सी पचासी मिनट तक खेल जाएं, लेकिन अदरवाइज़ इन्हें साठ पैंसठ मिनट पे सब्सटीट्यूट कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन क्योंकि ज़्यादा ऑप्शंस नहीं हैं तो इनको हम लेके चलेंगे, और वैसे भी ब्रिस्बेन रोअर कल होम Team होने वाली है तो हम इनको ही फेवरेट्स मान रहे हैं। नेक्स्ट बात करें तो एम एल फिटानो, इनका परफॉर्मेंस देखा जाए तो कुछ खास नहीं है लास्ट तीन मैचेस से। वेस्टर्न यूनाइटेड के खिलाफ खाली पैंतालीस मिनट खेले थे ये, ठीक है, एक टैकल किया, अठारह पासेस, ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए और आई थिंक हाफ टाइम पे इन्हें सब्सटीट्यूट कर दिया गया। उससे पहले भी वेलिंगटन के खिलाफ इन्होंने सिर्फ तैंतीस पासेस किए, एक इंटरसेप्शन और बासठ मिनट पे इन्हें सब्सटीट्यूट कर दिया गया, ठीक है। वहीं उससे पहले देखें तो थोड़ा एक महीने के गैप पुराना मैच है ये, तो इसमें ये इसमें भी एक ही चांस क्रिएट किया इन्होंने, दो टैकल किए, तैंतालीस पासेस किए, तो ज़्यादा इन्फ्लुएंस ये नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इन द सेंस ये स्टार प्लेयर हैं इस Team के, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार।
एक सेकेंड, अमलफिटानो, जी हाँ। तो अभी के लिए दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप करके चल रहा हूँ, आगे देखते हैं इनको लेना है या नहीं, ठीक है। अभी के लिए मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। नेक्स्ट आते हैं मिडफील्ड में। मिडफील्ड में आपको दिखेंगे बोरेलो, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वॉन्डरर्स के लिए, ठीक है। लास्ट मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए ये, चौंसठ मिनट खेले ये, बारह पासेस किए और एक शॉट ऑन टारगेट था इनका, ठीक है। उसके अलावा वेलिंगटन के ख़िलाफ़ इन्होंने दो शॉट ऑन टारगेट थे, दो चांसेस भी क्रिएट किए, दो इंटरसेप्शन थे, नब्बे मिनट खेल कर गए ये, ठीक है। तो ये दो मैचेस अभी इन्होंने खेले हैं ब्रेक के बाद, तो इनको मैं अपनी Team में लूँगा क्योंकि ये डिफेंसिवली भी हेल्प कर रहे हैं और अटैक में भी जा रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं और सिलेक्शन परसेंटेज भी इनका बहुत हाई है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं आर्मिएंटो। आर्मिएंटो की बात की जाए तो आप देख सकते हैं लास्ट के दो मैचेस में इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, ठीक है। एक चांस क्रिएट किया है, पांच पासेस किए हैं और क्लीन शीट के पॉइंट बेसिकली इन्हें मिले हैं, ठीक है। तो ये I think उस टाइम पे डिफेंस में इन्हें ज़रूर दे रखा होगा, अब ये मिडफील्ड में दिखा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो न्यूकासल जेट्स के खिलाफ देखते हैं, जी हाँ, क्लीन शीट के ही पॉइंट मिले थे और कुछ खास इन्होंने किया नहीं। एडिलेड के खिलाफ एज अ सब्सटीट्यूट आए थे, खाली तेरह मिनट खेले और एक असिस्ट कर कर गए। उसके पहले सिडनी वॉन्डरर्स के खिलाफ इन्होंने गोल मारा, तो थोड़ा इन्फ्लुएंशियल तो लग रहे हैं ये, लेकिन ये कल स्टार्ट करेंगे या नहीं एक बार हम देख लेते हैं। ब्रिस्बेन रोअर के स्क्वाड में है ये, एक सेकंड दोस्तों। तो आर्मिएंटो जहाँ तक है लेफ्ट विंग पे स्टार्ट करेंगे, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं। सिलेक्शन परसेंटेज भी इनका ऑलमोस्ट 91% है, तो इनको हम अपनी Team में लेंगे। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं जे ओशिया, ये इस Team के कर्ता धर्ता हैं, ठीक है। पूरा गेम यही चलाएंगे, tackle, interception, passes, assist potential, goal potential और पेनल्टी टेकर फर्स्ट चॉइस, यही हैं इस Team के, ठीक है। आपको इन पॉइंट से भी दिख रहा होगा, लास्ट के दो मैचेस अगर आप देखेंगे तो विदाउट गोल भी नहीं मारा है, असिस्ट भी नहीं किया है, फिर भी अराउंड ये इकतालीस पॉइंट देकर गए हैं, ठीक है। एडिलेड के खिलाफ इन्होंने गोल मारा, ठीक है। तो डिफेंसिवली भी आते हैं और ऑफेंसिवली भी आते हैं और नब्बे मिनट खेल के जाते हैं, तो मस्ट पिक हो जाते हैं। सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी हाई है इनका।
जे नोल्स, इनके बारे में मैंने आपको बताया है, चार्ली ऑस्टिन की जगह स्टार्ट करेंगे क्योंकि ये चार्ली ऑस्टिन अब क्लब छोड़ के जा चुके हैं due to his some family reasons, तो इनकी जगह नोल्स स्टार्ट करेंगे, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। इनका अभी तक दो मैचेस में कोई ख़ास परफॉर्मेंस नहीं आया है, खैर इन्हें टाइम भी ज़्यादा नहीं मिला है। एक में ये तीस मिनट खेल कर गए हैं, ठीक है, और दूसरे में ये अट्ठारह मिनट खेल के गए हैं। तो I think break के बाद ये इनका फर्स्ट स्टार्ट होगा, ठीक है। तो इनको भी हम अपनी Team में लेंगे। सिलेक्शन परसेंटेज भी इनका काफ़ी हाई है, ऑलमोस्ट एटी टू परसेंट, ठीक है। तो अभी तक ये हमारा चॉइस है। उसके बाद आपको देखेंगे बुजैनिक। बुजैनिक की बात करें तो लास्ट टू मैचेस में कुछ खास खास परफॉर्मेंस नहीं है और मिनट्स भी ज़्यादा नहीं मिले हैं इन्हें। देखा जाए तो एक में अट्ठाईस मिनट खेले हैं, एक में चौंसठ मिनट, इसमें सिर्फ पासिस के ही पॉइंट आए हैं, ठीक है। तो बुजैनिक को भी हम छोड़ के चल रहे हैं। और न्यूवेनहॉफ की बात की जाए तो इनका काफ़ी अच्छा है डिफेंसिवली, ये टैकल इंटरसेप्शन के बढ़िया पॉइंट्स देके जाते हैं और पासेस भी करते हैं और शॉट ऑन टारगेट और चांस क्रिएशन में भी इनका हेल्प है, तो इनको हम अपनी Team में ज़रूर लेंगे, ठीक है। तो ये पांच डिफेंडर हो जाते हैं मिडफील्डर। अब आते हैं डिफेंस में। डिफेंस में बात की जाए तो मार्सेलो, ये स्टार डिफेंडर हैं, ये हर एक की Team में आपको मिलेंगे। टैकल इंटरसेप्शन पासेस के अच्छे खासे पॉइंट देके जाएंगे और चांसेस भी क्रिएट करने में सक्षम है, ठीक है। तो इनको हम अपनी Team में ज़रूर रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं ब्रिस्बेन रोअर के कप्तान एल्ड्रेड, ठीक है। इनके भी आप पॉइंट्स देखेंगे तो ये भी बीस पच्चीस पॉइंट दे जाते हैं विदाउट क्लीन शीट, गोल या असिस्ट, ठीक है। एडिलेड के खिलाफ भी इन्होंने अराउंड बीस पॉइंट दिए, दो टैकल एक इंटरसेप्शन, तो अच्छा परफॉर्मेंस है इनका भी, इनको भी हम अपनी Team में लेंगे। उसके बाद दिख रहे हैं आपको स्कॉट नेविल, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डिफेंडर है ब्रिस्बेन रोअर के, ठीक है। और इनके भी पॉइंट आप देखेंगे तो चार टैकल करके गए हैं लास्ट मैच में। उससे पहले इन्होंने तीन इंटरसेप्शन किए, फोर्टी नाइन पासेस किए और पूरे नब्बे मिनट खेलते हैं, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं ब्रिंडल साउथ। ब्रिंडल साउथ अभी तक दोनों मैचेस में एक भी स्टार्ट नहीं किया है इन्होंने, स्टार्ट किया ये एज अ सब्सटीट्यूट भी नहीं आए हैं अभी तक। एक सेकेंड दोस्तों, तो ब्रिंडल साउथ की बात करें दोस्तों तो एक बार हम इनका परफॉर्मेंस चेक कर लेते हैं। अभी तक इन्होंने स्टार्ट तो नहीं किया है बट ये काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। आ, मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो अभी इनका श्योर नहीं है कि ये स्टार्ट करेंगे या नहीं। अगर ये करते हैं तो हमारी Team में ज़रूर रहेंगे, बट अभी के लिए मैं इनको छोड़ के चल रहा हूँ। नेक्स्ट हमको दिख रहे हैं मार्सेला मार्सेला की बात की जाए तो दोनों मैचेस इन्होंने स्टार्ट किए हैं सिडनी वॉन्डरर्स के लिए, लेकिन अगर आप इनके पॉइंट्स देखेंगे तो इंटरसेप्शन के तो अच्छे पॉइंट्स हैं इनके, नब्बे मिनट खेल के भी गए हैं। और वहीं वेलिंगटन के ख़िलाफ़ भी इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, ठीक है। चांस भी क्रिएट कर रहे हैं ये एक आध, ये तो काफ़ी गैप के बाद मैच है, और हेडर में भी बहुत अच्छे हैं ये मार्सेला, ठीक है। तो अभी के लिए मैं लेकिन इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ, ठीक है। वहीं चैपमैन की बात करें तो I don't think ये खेलेंगे। उसके बाद आते हैं, उसके बाद इनमें से तो कोई नहीं स्टार्ट करेगा। हाँ, हिंगर्ट स्टार्ट कर सकते हैं ब्रिस्बेन रोअर के लिए। इनका परफॉर्मेंस देखा जाए अभी तक तो लास्ट मैच में सेवेंटी टू मिनट्स खेल कर गए, क्लीन शीट मिली इन्हें, इसलिए अट्ठाईस पॉइंट है, अदरवाइज़ आठ ही पॉइंट होते हैं इनके, ठीक है। एडलेड यूनाइटेड के खिलाफ भी इन्होंने एक टैकल एक इंटरसेप्शन ही किया है, नब्बे मिनट खेल कर गए, तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। ये अटैकिंगली ज़्यादा बेटर है रादर देन डिफेंसिव। तो <clears throat> एक प्लेयर और है, मैं यहाँ पे भूल गया, जी हाँ, ये एडमा ट्रायोरे, इनका डिफेंसिव का पॉइंट्स हमेशा बहुत अच्छा आता है। मैंने लास्ट सीज़न भी इन्हें काफ़ी अपनी Team में लिया था और ये अच्छे पॉइंट्स देकर जाते थे मुझे, तो इनको मैं अपनी Team में रखूँगा, ठीक है। तो अभी के लिए ये हमारी Team होती है। गोल कीपिंग सेक्शन में दोनों का फिफ्टी फिफ्टी है, आप किसी को भी रख सकते हैं। आप जॉर्डन होम्स को भी रख सकते हैं ब्रिस्बेन रोअर के, और I think Western Sydney Wanderers के जो गोलकीपर हैं वो हैं, हाँ, लॉरेंस थॉमस, ठीक है। तो मैं अभी के लिए ब्रिस्बेन रोअर के कीपर को लूँगा, ठीक है, होम्स को, तो होम्स को मैं अपनी Team में लूँगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की लाइनअप हमारी तैयार हो रही है दोस्तों। बाकी फाइनल Team मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो इसमें मैं कैप्टन बनाऊंगा जॉन ओशिया को, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बता दिया पूरा गेम यही चलाते हैं और कल ये अपने होम ग्राउंड पे खेलेंगे। और मेरे वाइस कैप्टन होंगे नोल्स, जो कि एज अ सेंटर फॉरवर्ड कल स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए ये Team बनती है मेरी, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। बाकी जो भी चेंजेस होंगे लाइनअप्स में वो आपको अपडेट कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएं, आपको वहां बेल आइकन के पास सब्सक्राइब लिखा दिखेगा, उसे आप प्रेस करें और उसे करने के बाद आप बेल आइकन में नोटिफिकेशंस को ऑल कर दें, जिससे कि सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाया करेगी। और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे मोर दिखाई देगा, उसे आप प्रेस करें। Then join our official Telegram channel के पास फिर से आपको मोर दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। लिंक आपको दिख जाएगा, उसे प्रेस करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं। Team वहीं पे पाँच से दस मिनट पहले आपको मिलती है, जो भी final SL head to head या grand league की टीम्स होती हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।